Hey guys, for more videos on digital marketing, please subscribe to my YouTube channel and press the bell icon. Hello friends, मैं उदित। इस वीडियो में हम बात करेंगे Google Tag Manager के बारे में। तो बेसिकली होता क्या है वो पहले देख लेते हैं। जैसे नाम में क्या है, Google Tag Manager, तो गूगल का है इसलिए गूगल लगा हुआ है। बाकी टैग मैनेजर का मतलब क्या है, जो टूल टैग्स को मैनेज करने में हेल्प करेगा। टैग्स क्या होते हैं, Google Analytics का कोड डाला वो भी टैग है, वेब मास्टर डाला वो भी टैग है, लाइव चैट डाला वो भी टैग है, गूगल remarketing डाला वो भी टैग है, फेसबुक पिक्सल डाला वो भी टैग है। तो ऐसे जितनी भी कोड स्क्रिप्ट्स जो हम वेबसाइट में प्लेस करते हैं, चाहे हेड में या बॉडी में, उन सबको हम टैग्स बोलते हैं। और क्योंकि हम जब उसको वेबसाइट में डालते हैं तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इसको हेड में डालो, कहीं बोलते हैं इसको बॉडी में डालो। तो अगर हम स्क्रिप्ट्स को हेड में डालेंगे तो obviously top of the page जो हमारा है उसकी जो लोडिंग है वो थोड़ी स्लो हो जाती है, क्योंकि जो ब्राउजर है वो पहली प्रायोरिटी स्क्रिप्ट्स को देता है, ठीक है ना। उसके बाद वो you know HTML को लोड करता है। तो इसके लिए हम Google Tag Manager यूज करेंगे, जैसे कि हम अपने सारे कोड जो है ना वो एक सेपरेट प्लेटफॉर्म पे डालेंगे, और वो सेपरेट प्लेटफॉर्म पे डालेंगे तो काम कैसे करेगा, साइट तो हमारी यहाँ पे है, आप डाल रहे हो कहीं और। तो यहाँ पे हम Google Tag Manager एक अकाउंट बनाएंगे। ये हमारी साइट है, ये टैग मैनेजर है। यहाँ पे अपनी वेबसाइट की डिटेल्स डालेंगे, ये हमें एक कोड देगा, वो कोड हम अपनी वेबसाइट में प्लेस करेंगे, उससे ये दोनों लिंक हो जाएंगे। उसके बाद से जो भी कोड होगा टैग मैनेजर में जाएगा और ऑटोमेटिकली वेबसाइट में रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक है, और प्रॉपरली काम करेगा, ठीक है। तो देखते हैं कैसे करते हैं। यहाँ पे डेफिनेशन से देखते हैं, manage all your website tags without editing code. मतलब एक एक कोड को जाके you know tag को जाके वेबसाइट में एडिट करके डालने की जरूरत नहीं है, कोई प्लगइन डालने की जरूरत नहीं है। Google Tag Manager delivers simple, reliable, easy integrated tag management solution for free. अगर ये कोई और दे रहा होता और उसको हम अपनी वेबसाइट से इंटीग्रेट करते तो सिक्योरिटी का इशू भी आ सकता था, लेकिन क्योंकि ये गूगल का खुद का है तो कोई टेंशन नहीं है, डाल सकते हो। बहुत कम लोग इसको यूज करते हैं, 2012 से आया हुआ है ये, तो मैं यूज करता हूँ अपनी ट्रेनिंग वाली साइट में। आज मैं अपनी सर्विस वाली साइट में आपको इंटीग्रेट करके दिखाऊंगा। उससे पहले मैं आपको एग्जांपल्स दिखाता हूँ कि कौन कौन से टैग्स जो डलते हैं वो तो मैंने आपको बता दिए, लेकिन you know किस किस ने टैग मैनेजर यूज किया हुआ है, कौन कौन से ब्रांड इसको यूज करते हैं, ये सिर्फ हम ही यूज करने वाले हैं इसको, ठीक है। तो देखते हैं, चलो पहली वेबसाइट हमारी इंडस्ट्री की famous blogging site Neel Patel dot com. Okay, तो ये साइट के अंदर कौन कौन से टैग्स लगे हुए हैं उसके लिए मैंने एक एक्सटेंशन डाला अपने क्रोम में जिसका नाम है गूगल टैग असिस्टेंट। तो ये आप एक्सटेंशन डालोगे, जो भी वेबसाइट आपने खोली है टैग असिस्टेंट एक्सटेंशन पे क्लिक करोगे तो इस वेबसाइट में या इस पेज पे पर्टिकुलरली कौन सा टैग लगा हुआ है वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है, Google Analytics. फिर सर्च इंजन लैंड पे आते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हो remarketing कोड भी लगा हुआ है, एनालिटिक्स भी लगा हुआ है, गूगल पब्लिशर टैग भी लगा हुआ है। तो ये भी कुछ है वेबसाइट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से लगाते हैं। फिर सर्च इंजन जर्नल की बात करते हैं, एनालिटिक्स इन्होंने भी लगाया हुआ है, पब्लिशर टैग लगाया हुआ है, क्योंकि अब ये ब्लॉगिंग साइट है, ये remarketing नहीं करते, ठीक है ना, इसलिए ये सब लगाया हुआ है। अब जैसे ये सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, ये लीड जनरेशन साइट है basically for you know wedding vendors, तो इनकी वेबसाइट में देखते हैं क्या क्या लगाया हुआ है। तो अब यहाँ आप देख रहे हो इन्होंने remarketing भी लगाया हुआ है, एनालिटिक्स भी लगाया हुआ है, ग्लोबल site टैग भी लगाया हुआ है। एनालिटिक्स तो पहले का होता था, अब तो ग्लोबल site टैग आ गया उसकी जगह पे, तो पुराना भी मैं भी शायद लगा हुआ है, नया भी डाल दिया। और Google Tag Manager को भी इन्होंने लिंक किया हुआ है वेबसाइट से, तो Google Tag Manager ये पहली साइट है जो यूज़ कर रही है। अमेजॉन डॉट इन, चलते हैं इस पर भी। इन्होंने remarketing कोड अभी इस पेज पर डाला हुआ है जो एक्सटेंशन बता रहा है। फिर ये ट्रैवल की साइट खोली, travel triangle, global site tag डाला हुआ है, remarketing भी डाला हुआ है, एनालिटिक्स भी डाला हुआ है, ठीक है। कुछ कुछ इश्यूज हैं बेसिकली, कुछ कोड्स में होंगे। अर्बन कंपनी की देखते हैं, remarketing, analytics, tag manager, तो Tag Manager यहाँ पे भी मिल गया। फिर आते हैं 99 एकर्स पे, जो बड़ी बड़ी साइट्स हैं, देखो Tag Manager, बहुत सारे कोड्स डालते हैं लोग, तो Tag Manager से डालना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। कार देखो डॉट कॉम, कार देखो Tag Manager, ठीक है। उसके बाद Cashify dot com tag manager, फिर F N P dot com tag manager, फिर जूम कार डॉट कॉम, यहाँ पे भी Tag Manager. तो बहुत सारे लोगों ने you know tag manager use किया हुआ है, तो, तो ट्रस्ट कर सकते हैं और हम भी करेंगे। तो देखते हैं होता कैसे। ओके, तो ये Tag Manager की वेबसाइट है जिसपे मैं चाहूँ तो नया अकाउंट भी बना सकता हूँ और you know पुराना भी यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो प्रोसेस है वो दोनों में सेम है। तो साइन इन कर लेता हूँ मैं U D T K H N at Gmail dot com, जिससे मैंने you know training की साइट भी मैंने इसी में ऐड की हुई है, expert S training institute dot in. तो यहाँ पे मुझे नई वेबसाइट ऐड करनी है, नया कंटेनर ऐड करना है, तो क्रिएट अकाउंट करेंगे, कंपनी का नाम यहाँ पे लिखेंगे Digital Udit, country India opt करेंगे, वेबसाइट का नाम W W W dot digital Udit dot com website है वो क्रिएट करेंगे, ठीक है। कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस, ओके। तो डिटेल डालने के बाद बेसिकली ये पेज आ गया और ये पॉपअप आ गया। अब मैंने बताया था कि हम Tag Manager को तो बाद में यूज़ करेंगे, लेकिन पहले वेबसाइट से लिंक तो करेंगे। तो लिंक करने के लिए उसने बोला ये दो टैग हैं, ये वाला उठा के हर पेज के हेड में डाल दो और ये वाला हर पेज के बॉडी में डाल दो। ऊपर वाला कोड कॉपी करते हैं पहले और चलते हैं Digital Udit डॉट कॉम पे। अब इसके लिए, अब ये कोई स्टैटिक साइट तो है नहीं कि हर पेज में जाएंगे और हेड और बॉडी में डाल देंगे, तो यहाँ पे तो डायनामिक साइट है, सारा काम प्लगइन से होता है, ठीक है। तो प्लगइन कौन सा यूज़ करने वाला हूँ मैं, सेटिंग्स, सेटिंग्स के अंदर जो मैंने प्लगइन ऑलरेडी डाल लिया है उसका नाम है हेडर एंड फुटर स्क्रिप्ट्स, उसको मैंने क्लिक कर दिया। ऑलरेडी वैसे खुला भी हुआ है तो अब रिफ्रेश हो जाएगा। तो इस प्लगइन में बेसिकली आपको दो बॉक्स मिलते हैं, एक ये टॉप पे बॉक्स देख रहे हो और एक बॉटम में बॉक्स देख रहे हो आप। तो ऊपर वाले बॉक्स में जो डालोगे वो हेड सेक्शन में जाएगा, जैसे यहाँ पे मेंशन भी है, और नीचे वाला भी जो डालोगे वो बॉडी फिनिश होने से पहले जाएगा। तो अभी वो जो कोड मैंने कॉपी पेस्ट किया है वो उन्होंने मुझे बोला था कि हेड में डाल दो। तो अभी Digital Udit में मैंने गूगल सर्च कंसोल और ग्लोबल site टैग मैनुअली डाला हुआ है ऐसे without using Google tag manager, लेकिन आज मैं Tag Manager यूज़ करके डालूंगा। तो ये कोड मैंने यहाँ पे डाल दिया और Tag Manager में चलते हैं और ये जो दूसरा कोड है इसको हम डालेंगे, वेबसाइट पे चलते हैं बॉडी सेक्शन में। तो बॉडी के अंदर आते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं और ये हो गया सेव सेटिंग्स। अब ये डाल दिया। अब अगला स्टेप क्या हो सकता है इसके अंदर, इसको ओके करते हैं। अब वो जाके चेक करेगा और ऑटोमेटिकली डन कर देगा। अब जैसे यहाँ पे सबमिट करते हैं, जैसे ये अभी अकाउंट बना है, अब हमने इसमें टैग्स ऐड करने हैं, ठीक है। तो देखते हैं एक बार, अब जैसे वो जो कोड मैंने अभी डाला वो सपोज जब आपने जनरेट किया तो उस टाइम वेबसाइट में नहीं डाला, उसको कहीं सेव किया और वो नहीं मिल रहा, तो दोबारा कैसे लेंगे? तो यहाँ पे अपनी कंटेनर के अंदर आके एडमिन में जाएंगे, ठीक है। एडमिन के अंदर हम इंस्टॉल Google Tag Manager पे चलते हैं। ये कोड फिर से आ गया यहाँ पे, तो यहाँ से आप कॉपी करके डाल सकते हैं, ठीक है। वर्क स्पेस पे आ जाते हैं। वर्क स्पेस के अंदर यहाँ पे टैग्स लिखा हुआ और यहाँ पे भी लिखा है add a new tag, click करते हैं इसको, ठीक है। पहला टैग मुझे यहाँ पे जो डालना है वो डालना है Google Analytics. टैग कॉन्फ़िगरेशन नाम दे देंगे, कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे, यहाँ पे बहुत सारे टैग्स आ गए जो आप ऐड कर सकते हो। Google Analytics, universal analytics, app plus web configuration, app plus web event. हम लेंगे फर्स्ट वाला, ओके। तो यहाँ पे हम Google Analytics का कोड ऐड करेंगे। ट्रैक टाइप, पेज टाइप, और भी बहुत सारे ले सकते हैं, लेकिन अभी हम पेज, पेज व्यू ही लेंगे। अब नीचे एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो कह रहा है Google Analytics settings, select settings variable. अब शुरू में ना मुझे आइडिया नहीं था कि यार मैं क्या डालूंगा यहाँ वेरिएबल पे, तो मैंने बस क्लिक कर दिया इसको ऐसे, और जब क्लिक करके जब मैं नेक्स्ट पे गया तो मुझे एक थोड़ी फैमिलियर चीज़ दिखी, और वो क्या थी, ट्रैकिंग आईडी। मुझे याद था कि मैंने एनालिटिक्स का कोड जनरेट किया हुआ है और वहाँ पे एक ट्रैकिंग आईडी होती है। तो यहाँ पे मैं एनालिटिक्स भी मैंने एक न्यू टैब में खोला हुआ है, ये मैंने अपनी वेबसाइट खोली हुई है expert S training institute dot in वाली, और यहाँ पे हम चलेंगे एडमिन में, एडमिन बोल लो या सेटिंग्स बोल लो। यहाँ पे जाने के बाद ट्रैकिंग इन्फो चलते हैं, ट्रैकिंग कोड चलते हैं इसके अंदर, ट्रैकिंग आईडी, तो यहीं पे देखी थी मैंने ट्रैकिंग आईडी, तो मैंने को मुझे क्लिक हुआ, तो ये ट्रैकिंग आईडी ही चाहिए बेसिकली। वहाँ पे कॉपी करेंगे, ठीक है, फिर Google Tag Manager में जाएंगे, ट्रैकिंग आईडी वाली जगह पे ट्रैकिंग आईडी पेस्ट कर लेंगे और कुछ भी नहीं छेड़ना, ठीक है ना, कुछ भी नहीं है इसके अंदर, कुछ भी नहीं करना इसके अंदर, एज इट इज़ छोड़ दो। और इसका भी कुछ नाम देना है तो जी ए आई डी ऐसे दे देते हैं, याद रहेगा। तो ये हमने वेरिएबल सेट कर दिया यहाँ पे जी ए आई डी के नाम से, ट्रैक टाइप पेज व्यूज़, और ऊपर टाइप हमने एनालिटिक्स यूनिवर्सल एनालिटिक्स लिया है, यूनिवर्सल एनालिटिक्स मीन्स यू ए, ठीक है। और यहाँ पे आने के बाद अब हम इसको सेव नहीं करेंगे, अभी हमने कोड तो ऐड कर दिया, आईडी भी डाल दिया, लेकिन हमने ये भी बताना है कि इस कोड को कहाँ पे रिफ्लेक्ट होना है वेबसाइट के अंदर, होम पेज पे, कॉन्टैक्टस के पेज पे या ऑल पेजेस पे। तो एनालिटिक्स का कोड बेसिकली ऑल पेजेस में डलता है। तो यहाँ पे इसको बोलते हैं ट्रिगरिंग, किस पेज पे ट्रिगर कराना है, तो ट्रिगरिंग में जाके एडिट करेंगे। अब एक चीज़ बाय डिफॉल्ट है यहाँ पे ऑल पेजेस, हमने भी कहाँ डालना है ऑल पेजेस, तो इसको सेलेक्ट कर लिया ऑल पेजेस और इसको सेव कर दिया, सिंपल। अब दिखाता हूँ आपको, देखो एक चीज़ कि ये वाला जो हमने टैग लगाया है ये वेबसाइट में प्रॉपरली लग गया है या नहीं लग गया वो देखते हैं। तो Digital Udit पे यहाँ से आ गए हम और व्यू साइट कर लेते हैं।
ओके, तो टैग्स पे क्लिक करते हैं तो एक टैग ऐड कर लिया हमने, ठीक है। और वेबसाइट पे जाके कैसे पता चलेगा कि वो टैग you know काम कर रहा है या नहीं कर रहा, एक्टिव हुआ है कि नहीं हुआ। तो जैसे हमने अभी अदर वेबसाइट्स का चेक किया था गूगल टैग असिस्टेंट से, पहले तो उसी को चेक कर लेते हैं। तो वेबसाइट खुल गई, टैग असिस्टेंट पे क्लिक करते हैं। जैसे कि ये बता रहा है कि ग्लोबल site टैग तो लग गया हमारा। अब जैसे ये three nine four four two four three three काफ़ी सारे डिफरेंट कोड्स बता रहे हैं, तो मे बी ठीक है जो मैंने एक मैनुअली लगाया हुआ है वो भी कंसिडर हो रहा होगा इसके अंदर, जैसे मैं अभी दिखा रहा हूँ आपको। तो जो मैंने अभी टैग मैनेजर वाला कोड डाला है, नीचे देखो जो मैंने ग्लोबल site टैग मैनुअली डाला हुआ था विदाउट टैग मैनेजर्स हेल्प, तो वो उसका कोड जो था थ्री नाइन फोर फोर था। तो वेबसाइट में जाके जब मैंने चेक किया अभी, तो जो ग्लोबल site टैग था थ्री नाइन फोर फोर वाला वो रिफ्लेक्ट कर रहा है, और बाकी ये दो और कर रहे हैं, मे भी वो भी डाला होगा, remarketing टैग भी डाला होगा, एनालिटिक्स। अब मैंने टैग मैनेजर भी डाल दिया, तो बेसिकली टैग मैनेजर भी यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर रहा है। अभी मुझे देखना है कि जो टैग मैनेजर के थ्रू मैंने एनालिटिक्स डाला है वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो मैं सबसे पहले एक काम करता हूँ, ये जो एनालिटिक्स का मैंने ग्लोबल site टैग डाला हुआ है थ्री नाइन फोर फोर वाला, पहले तो मैं इसकी you know coding हटा लेता हूँ वेबसाइट से, इसको सेव करता हूँ और पेज को एक बार रिफ्रेश करके चेक कर लेता हूँ। अब देखता हूँ कि थ्री नाइन फोर फोर शो हो रहा है कि नहीं हो रहा। उसके बाद फिर मैं चेक करता हूँ कि जो टैग मैनेजर के थ्रू डाला है वो काम कर रहा है या नहीं, वो ट्रिगर हो रहा है या नहीं हो रहा। ओके, तो थ्री नाइन फोर फोर वाला तो चला गया यहाँ से, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि टैग मैनेजर वाला काम कर रहा है या नहीं कर रहा। वो कैसे करते हैं, टैग मैनेजर में आएंगे, यहाँ प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, वेबसाइट पे आएंगे और वेबसाइट को रिफ़्रेश करेंगे। तो देखते हैं अभी क्या होता है। जब तक वो प्रीव्यू मोड एक्टिव रहेगा, वेबसाइट के अंदर बॉटम हाफ में आप देखोगे एक बार बना हुआ आ गया और इसके अंदर वो बता रहा है कि कौन कौन से टैग्स हैं जो प्रॉपरली फायर हो रहे हैं। तो एक ही डाला है और एक हो रहा है, तो मतलब जो हमने टैग मैनेजर के थ्रू डाला है वो काम कर रहा है। अब हम अगला टैग डालेंगे न्यू, इसका नाम देते हैं गूगल सर्च कंसोल। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देखोगे कि एनालिटिक्स तो था लेकिन गूगल सर्च कंसोल जैसी कोई चीज़ तो गूगल ने दी ही नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए फिर गूगल ने एक अच्छी चीज़ दी है कि कस्टम एच टी एम एल, तो जो भी आपको ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलता वो कस्टम एच टी एम एल के थ्रू डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जी सी एस दिया था और गूगल वेब मास्टर का जो मुझे स्क्रिप्ट मिला था ये मिला था, तो इसको मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ और टैग मैनेजर में जाके यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये वाला जो कोड है ये डलना होता है only home page, all pages पे नहीं डलता। तो वो कैसे होगा वो देखते हैं। ये डाल दिया और नीचे आते हैं ट्रिगरिंग पे। ट्रिगरिंग पे आएंगे तो यहाँ पे तो ऑल पेजेस है, तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे और क्योंकि सिर्फ होम पेज पे डलना तो होम पेज का यूआरएल कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे नाम देते हैं ट्रिगर का होम, ट्रिगर कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, पेज व्यू लेंगे, सम पेज व्यूज़, ऑल तो फिर वही बन चुका ऑलरेडी, तो यहाँ पे हम ये वाला डाल देंगे बेसिकली यहाँ पे, ठीक है। तो ये कोड सिर्फ होम पेज पे जाएगा बेसिकली। सेव करते हैं, सेव, ठीक है। वेबसाइट पे चलते हैं, रिफ़्रेश करते हैं, देखते हैं ट्रिगर हो रहा है, फायर हो रहा है कि नहीं हो रहा। कभी कभी इमीडिएटली नहीं होता तो थोड़ी देर में रिफ्लेक्ट करना शुरू कर देता है। तो अभी लोड हो रही है वेबसाइट, ठीक है, ये फायर हो रहा है या नहीं वो देखते हैं। उसके अलावा और देखते हैं कौन कौन से कोड्स बेसिकली डालने होते हैं। जैसे अगले कोड की मैं बात करता हूँ, न्यू पे चलते हैं। अब मैं बोलता हूँ यहाँ पे remarketing, गूगल remarketing. तो जब मैं टैग कॉन्फ़िगरेशन में गया तो यहाँ पे गूगल एड्स remarketing मिल गया, तो गूगल एड्स remarketing ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। Conversion ID, conversion label option में छोड़ सकते हैं। तो बेसिकली जब आप गूगल remarketing सेटअप करोगे तो वहाँ पे पूछेगा कि install the tag yourself, developer को भेजना है या थ्रू टैग मैनेजर करना है। तो जब टैग मैनेजर के थ्रू करोगे तो आपको कन्वर्जन आईडी देगा और कन्वर्जन आईडी को यहाँ पे डालना है और ट्रिगरिंग सेट करनी है। remarketing क्या होता है, ऑल पेजेस में जाता है, तो यहाँ पे जाके हम ऑल पेजेस चूज़ कर लेंगे। गूगल remarketing में कन्वर्जन आईडी जो हमें गूगल एड्स प्रोवाइड करेगा वो यहाँ पे डालेंगे और इसको सिंपली सेव कर देंगे। तो this way, क्योंकि अभी ये डाला नहीं है तो इशू आ रहा है, तो यहाँ पे कन्वर्जन आईडी डालना होता है। तो मैं एक बार आपको दिखाता हूँ कि करते कैसे हैं। ये चलो, मेरा ये अकाउंट यहाँ पे दूसरे you know browser में खुला हुआ तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो tools and settings and for remarketing हम ऑडियंस मैनेजर में जाते हैं। ओके, तो हम चलते हैं यहाँ से ऑडियंस सोर्सेज में, फिर यहाँ से हम चलते हैं डिटेल्स में। डिटेल्स के अंदर नीचे आते हैं, टैग सेटअप पे चलते हैं। टैग सेटअप के अंदर install tag yourself, email the tag, use Google tag manager, तो इस पे चलते हैं। देख रहे हो आपको कन्वर्जन आईडी मिला, वो कन्वर्जन आईडी बेसिकली वहाँ पे डालना है आपने और वो सेव हो जाएगा और फिर वो काम भी करेगा, ठीक है। तो इतना ही करना है बेसिकली इसके अंदर। दूसरी चीज़ जो गूगल एड्स से रिलेटेड है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
नेक्स्ट चीज़ जो हम कोड डालते हैं वो होता है बेसिकली कन्वर्जन का। जब भी हमारी वेबसाइट पे कोई पीपीसी की ऐड पे क्लिक करके आता है और वो फॉर्म भर के थैंक यू पेज पे जाता है, तो भी हमें पता चलना चाहिए कि कितनी you know conversion आई है हमारी वेबसाइट पे, कितने लोगों ने फॉर्म भरा है। तो वो सब चीज़ें करने के लिए हम यहाँ पे एक कोड लगाएंगे जिसको हम कन्वर्जन कोड भी बोलते हैं। अब सबमिट लीड फॉर्म पे चलते हैं एक बार। टैग इनएक्टिव दिखा रहा है, मे बी शायद डाला नहीं होगा वेबसाइट के अंदर। ओके, टैग सेटअप, इसके अंदर देखते हैं क्या ऑप्शन दिखाता है। अगेन योरसेल्फ, ईमेल और Google Tag Manager. अब इसके अंदर भी कन्वर्जन आईडी दे रहा है, 3944 वाली दे रहे हैं क्योंकि ईमेल आईडी में भी सेम है जिससे किया हुआ है। Conversion label, make sure you add a conversion linker tag. तो बेसिकली वो यहाँ पे सजेस्ट कर रहा है कि एक कन्वर्जन लिंकर टैग भी आप ऐड कर दो इसके अंदर, ठीक है। तो ये कन्वर्जन का हो गया। तो कन्वर्जन के लिए मैं एक बार चेक करता हूँ कि remarketing के लिए तो मिल गया था हमें, लेकिन कन्वर्जन के लिए है या नहीं है। तो यहाँ पे न्यू पे फिर से क्लिक करते हैं, कन्वर्जन, तो ये रहा गूगल एड्स कन्वर्जन ट्रैकिंग, इसको भी डालना है प्लस कन्वर्जन लिंकर को भी डालना है। तो गूगल एड्स कन्वर्जन ट्रैकिंग में चलते हैं, कन्वर्जन आईडी, कन्वर्जन लेबल, तो देख लो आप यहाँ पे कन्वर्जन आईडी, कन्वर्जन लेबल दोनों चीज़ें मिल रही हैं। और बाकी चीज़ें आई थिंक ऑप्शनल होगी, ऑर्डर आईडी वगैरह डाले बिना भी सेव हो जाता है, ये करेंसी कोड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ट्रिगर कहाँ करेंगे इसको, ये ट्रिगर होगा थैंक यू पेज पे, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, फिर से इसको एडिट करेंगे, पेज व्यू लेंगे, सम पेज व्यूज़ लेंगे, इक्वल्स करेंगे और जो भी आपके थैंक यू पेज का यूआरएल है वो यहाँ पे जाएगा। इसको सेव करेंगे। सेव करने के बाद ये जो आपका, ये जो आप क्रिएट कर रहे हो कन्वर्जन का, इसको आप सेव कर दोगे, ठीक है। तो कन्वर्जन कोड भी क्रिएट करोगे तो वो भी ईजी है, remarketing क्रिएट करोगे तो वो भी ईजी है, लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब आपका गूगल एड्स अकाउंट होगा, तो अदरवाइज़ नहीं डाल सकते आप, ठीक है। तो यहाँ पे एनालिटिक्स का बता दिया, वेब मास्टर का बता दिया, remarketing का बता दिया, कन्वर्जन का बता दिया, ठीक है। और बेसिकली सेम वे फेसबुक का भी होगा, लिंक्डइन का भी होगा, ट्विटर का भी होगा। अगर आप सोशल मीडिया में भी एड वगैरह रन करते हो तो वो भी आपको कोड देगा। सेम वे अगर आप सर्च कर रहे हो फेसबुक नहीं मिला, लिंक्डइन नहीं मिला, तो फिर एक ऑप्शन तो हमेशा रहेगा कस्टम एच टी एम एल, उसके अंदर डाल के ट्रिगर जहाँ पे भी कराना है, all pages, thank you page, contact us page या होम पेज, वो आप ट्रिगर सेट कर लोगे, सेव कर दोगे, काम खत्म, ठीक है। फिर उसके बाद तो जैसे वेबसाइट पे हमने जाके देख ही लिया कि वो फायर हो रहा है या नहीं हो रहा। तो बेसिकली जो ज़्यादातर चीज़ें यूज़ करने वाली हैं उस पर नज़र मार लेते हैं फटाफट से। एनालिटिक्स पहला, कन्वर्जन ट्रैकिंग दूसरा, remarketing तीसरा, कन्वर्जन लिंकर चौथा, चार तो ये हो गए। बाकी एड रोल भी एक प्लेटफॉर्म है, कई लोग यूज़ करते हैं तो यूज़ कर सकते हैं। क्रेजी एक प्लेटफॉर्म है, यूज़ कर सकते हैं।
Google ads call from website conversion, ठीक है, सेपरेट दिया हुआ, ठीक है। हॉट जार भी एक ट्रैकिंग टूल है जो लोग यूज़ करते हैं, लेकिन उतना you know common चीज़ें नहीं है ये। बिंग एड्स भी अगर आप यूज़ करोगे तो बिंग एड्स का भी आप लिंक कर सकते हो। पिंटरेस्ट का भी दिया हुआ है, पिंटरेस्ट एड्स लेकिन इंडिया में नहीं चलती हैं। ट्विटर का भी दिया हुआ है। ओके, तो बेसिकली जो इम्पोर्टेंट है सोशल मीडिया के, remarketing और कन्वर्जन, एनालिटिक्स और वेब मास्टर, और अगर कोई लाइव चैट भी डालना चाहता है, ठीक है, तो लाइव चैट भी डल जाती है इससे। लाइव चैट वाला कोई टूल तो यहाँ पे नहीं मिलेगा, लेकिन उसके लिए आप क्या करोगे, जो उसकी स्क्रिप्ट मिलती है आप बेस कस्टम एच टी एम एल लोगे, वो स्क्रिप्ट उसमें डालोगे, उसको ट्रिगर करोगे ऑल पेजेस में, और वो ऑटोमेटिकली ऑल पेजेस में आनी शुरू हो जाएगी। तो दिस वे आप टैग मैनेजर यूज़ करके बहुत सारे जो टैग्स आप अपनी वेबसाइट पर डाल के लोड बढ़ाते हो, लोडिंग टाइम बढ़ाते हो, वो सब आप टैग मैनेजर में डालोगे और टैग मैनेजर अपना काम करेगा। तो बहुत सिंपल है बेसिकली ये। काफ़ी सारी वेबसाइट ऐड कर सकते हो। जैसे आपने देखा कि मैंने अपनी सेकंड वेबसाइट ऐड करी, उससे पहले मेरे पास एक वेबसाइट और थी। दिस इज़ द वे आप टैग मैनेजर यूज़ कर सकते हो। बहुत सिंपल है, कोई भी कोड डालना है, बस एक बार जैसी न्यू वेबसाइट बन जाए, टैग मैनेजर में अपना अकाउंट बना लो, वेबसाइट ऐड कर दो, कोड मिलेगा वो वेबसाइट में ऐड कर दो, दोनों को लिंक कर दो। फिर जो भी फ्यूचर में चीज़ें होंगी टैग से रिलेटेड, स्क्रिप्ट से रिलेटेड, कुछ भी, वो सब टैग मैनेजर में जाएगा, वेबसाइट पे नहीं जाएगा। तो इससे भी आपके you know website की लोडिंग इंप्रूव होती है और स्पीड पे फ़र्क पड़ता है, ठीक है ना। छोटी छोटी चीज़ें हैं, वन ऑफ द फैक्टर है सारी चीज़ें, वेरी इंपॉर्टेंट। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। See you in the next video, thank you.